ये समरत परमातमा, ये निरगुण निरंकार, तू करता है जगत का, तू सब का आधार, कण कण में है बस रहा, तेरा रूप अपार, तीन काल है सत्य तू, मित्या है संसार, गट गट वासी है प्रभू, अविनाशी करतार, डयासी तेरी हो सभी, भवसागर से पार, निराकार साकार तू, जग के पालनहार, है वे अंत महिमा तेरी, दाता परम पार, परम पिता, परम आत्मा, सब तेरी संतान, भला करो सबका प्रभू, सबका हो कर लियान। बला करो सबका प्रभू, सबका हो कर लियाँ साथ संगर जी प्यार से कहना दैन नहिंकार जी आज जहां संतों महा पुर्शों ने सथ संगर के दोरान अनेक पहलू पे ये ध्यान दिलाया कि जो सच है वो तो सदैव रेने वाला ही सच है उसमें तो कोई भी चीज बदलती नहीं पर ये जो दृष्टिकोन है हमारा ये नजरिया ये परस्पेक्टिव ये जरूर अलग हो जाते हैं अनेकों पार और उसी तरह कैसे चाहे बात फिर वो एक सचाई की हो तो वहाँ धरम की भी बात रहती है क्योंकि ये धरम क्या है ये सचाई ये ब्रह्म ग्यान जो ना बदलता है ये युगों युगों से वही रहा और आगे भी इसने यही रहना है कैसे फिर वो जो बात आती है कि जब सिरफ एक सचाई जो वावजी भी अकसर अपने विचारों में एक्जाम्पल दे के समझाते थे कि अगर एक देश में दिन है तो दूसरे में उस समय रात हो सकती है वो टाइम जोन जलग हो सकती है तो फिर ये सन ये मून ये भी उस तरह रात और दिन का पहलू ये भी सचाई उस समय की एक देश की तो हो सकती है पर वो एक पर्मनेंट सचाई नहीं क्योंकि हर देश में वो सचाई लागू नहीं है तो ऐसी फिर ये कौन सी सचाई है जो ये हमेशा हर समय किसी भी एक situation में एक जगा पे जो ना समय से बंदी है किसी भी तरहां पे हमेशा कायम दायम रहने वाली ये सचाई ये निराकार ये परमात्मा जो कभी बदलता नहीं कभी ढलता नहीं तो कैसे इस तरहां जब हम एक सचाई की बात करते हैं तो वहाँ धरम और ये धरम क्या है जैसे हम सुनते भी हैं गाते भी हैं एक सेवा के जब भाव में कि मानफता है धरम हमारा हम केवल इंसान है तो जब मन में ये सच्छाई ठहर जाए तो कैसे फिर ये माननफता के लिए ही अपना जीवन अर्पित, समर्पित कर देते हैं हर कोई तो जब ये भी बात आती है कि इस निराकार के दर्शन हो गए ये इसकी पहचान हो गई when we've realized God तो फिर अपने आप ही हमारा एक नजरिया भी नया हो जाता है वो एक समझ धल जाती एक दिमाग में चीज बैठ जाती है कि कैसे हम हमीशा इस ही परमात्मा का ही अंच रहेंगे चाहे इस शरीर के अंदर हों या ये मृतिव होने के बाद ये शरीर खतम हो जाने के बाद इसमें मिलना है तो कैसे हमने जहां अपने उपर एक खुद को कैसे पूरे लाइफ में कनड़क्ट करना है अपनी सोच को कैसे मानविए गुड़ों में ढालते हुए खुद को सवारना है और वहीं बात फिर अगर एक पस्पेक्टिफ की होती है तो कैसे एक चीज अगर हम देखें वो अक्सर हमें हमारे मुताविक अगर ठीक लगती है तो वो हम उसको सही डिकलेर कर देते हैं और अगर एक conversation भी कर रहे हो किसी से बात भी कर रहे हो और दूसरा अगर उसी में कोई फर्क अलग सी बात करे कि बोले कि आप जो कह रहे हैं वो आपके point of view से ठीक है पर according to me मेरे अनुसार ऐसा होना चाहिए और वो अपनी बात को किसी और ढंग से फिर एक नए angle से पेश करते ह हैं तो कैसे फिर एक मन वहीं हमारा व्याकुल कि किसी तरह बस हम ये अब प्रूफ करें कि हमारी बात हमारा नजरिया ही important है दूसरे का नहीं जो तो समझ जाते हैं कि दूसरे की भी बात उतनी important उनका नजरिया भी तो वो तो आराम से एक बात को भी फिर भक्ती बना लेते ह उसमें भी परमात्मा का अंच देखकर फिर इस सचाई से जुड़कर अपने आपको आगे चला लेते हैं पर वहीं जो वाद विवाद की बात आती है फिर कैसे फिर एक अपने आपको इस्टाबलिश करने में ही ये इनसान जब लग जाता है कि अब मुझ से तो बात बोल दी है अप्रूफ करके भी दिखाएंगे तो फिर वो बात सिरफ एक नजरी एक पस्पेक्टिफ की नहीं आ जाती वहाँ आ जाता है अहंकार वहाँ आ जाता है स्वैम को श्रेष्ट कैसे साबित करना फिर वो एक प्रूफ करने तक ही बात रह जाती है तो फिर अगर अच्छा वक्ता होगा कोई वो तो फिर हर हाल अपने आपका अपना नजरिया ही सही साबित कर देगा तो बात सिरफ ये नहीं कि सामने वाला कितना अच्छा बोल सकता हो सकता है उसको भी अच्छा बोलना आता हो पर वो बात ये समझ जाए कि कुछ भी कहलेंगे ये दूसरे इंसान के बात समझ नहीं आने वाली तो अपनी एनरजी और टाइम वेस्ट ना किया जाए खुद को ही चुप कर दिया जाए और दूसरे के हां में हां कर दी जाए तो क ऐसे स्वयम को जब हमने ये अपने मन में ही श्रेश्ट इतना बना लिया तो फिर ये क्या हमें और किसी का नजरिया समझ में आएगा क्यूंकि एक बात इतनी सिंपल सी कि अगर हम कुछ ही मानविये गुणों पे भी अगर ध्यान दे तो ये जो लव, कमपाशिन, पीस, पैक्ट, ट्रस्ट ऐसे बेसिक जो बाते होती हैं, जो एक लिंगो में भी हमें अगर बात कर रहे हैं तो शाइद बोलना भी नहीं पड़ता, वो एक मोतियों की तरह शब्द ये वाले वन बाई वन आ ही जाते हैं होटों पे, जबान पे, पर अगर फिर हर ये क्यार के गहर कि किसी एक व्यक्ति से या परमात्मा से हम प्यार करते हैं पर हम उनको ना उनकी इज़त करते हैं ना उनको ट्रस्ट करते हैं तो फिर क्या वो प्यार प्यार है फिर वो नहीं रहता ऐसा और वहीं अगर दूसरा पहलू भी देखें कि अगर हम किसी की इज़त करते हैं क्या उसके लिए हमारे मन में हम दर्दी नहीं होगी क्या उस इंसान के प्रती एक हमारे मन में हमेशा ऐसी इच्छा कि हमेशा उसके उपर ही भरोसा करने का ये अंदर से दिल करता है और कितनी बारी फिर ऐसा संसार में भी हम देखते हैं कि सब बोलते हैं कि हमारे साथ तो हमेशा बुरा होता आया है पर एक सर्टन इंसान ये जब जीवन में आया तो जीवन बदल गया हमें भी वो प्यार का एहसास हुआ, वो एक ट्रस्ट का एहसास हुआ तो कैसे फिर हर एक में हम में वो पोटेंशल है कि हम पूरे संसार में प्यार बांच सकें हम सब में वो एक है निरंकार दुआरा दी गुई ये जिस भाव से हम दूसरे के साथ पेश आते हैं तो हमें जहां निरंकार का किया गया हर पल, हर एक जीवन में घटती हुई चीज ये डिसिजिन सराखों पे खुशी-खुशी रखना है वहीं एक अपनी सोजी जो परमात्मा ने दी है उसमें भी हमें खुद को किस तरह एक ढालना है कि हर एक के कामा सकें अपने दिल को इतना साफ बनाना है कि फिर चाहे एक वो दिल हो या आईना फरक नहीं होना चाहिए ये अंदर भार से कैसे हैं वो एक रस वाली बात ये दिल दिमाग में ये फरक ना होने वाली बात तो दासी अब घड़ी देख रही है और इससे जादा कुछ और बोल नहीं पाएगी इनी शब्दों से आगया लेके ये ही कामना कि हर कोई सेवा सिमरिन सत्संग करता चला जाए और अपने आपको इस निराकार काही बना ले पूरी तरह चाहे वो शरीर तो सेवा कर सकता है पर मेन बात की वो मन भी सेवा करे वो शरीर तो सत्संग अटेंट कर सकता है और कानों में अच्छी बातें डाल सकता है पर वो मन सच्ची बाते स्विकार करके उन पर चल सके यह जो समिरन भी है, यह भी अपने आप में सिर्फ शब्द ना रह जाए पर अपने आप को सच में इस निरंकार से जोडने का ही इसका प्रयोग किया जाए दातार सभी पे किर्पा करे साथ संगर जी धाननकार जी दातार जिर्वाती कुल कार कर दातार तेरे दातार जिर्वाती कुल कार तूनी निरंकार इक तूनी निरंकार मेहाशर्ता फिली निरंकार तू है जाता बख्षडबार तू है दाका तक शरै भां मेरी अब गुड़ा जीतार मेरी अब गुड़ा जीतार तू दे निरंकार मेरी मेरा रूक admir चन्कार मेरा रोख है जन्कार मेरा रूंक है संका, सब्दा बना करूं कहिंगा, सब्दा बना करूं कहिंगा, मेरी रूंक ना चीता, मेरी अग पुड़ ना चीता पुड़ि निरंका, डिक्ति निरंका, । मेरा डूले ना इत्मार, मेरा डूले ना इत्मार बख्षो शर्णा फगती प्यार शर्णा पगती प्यार प्यार, गंगे शन्तार प्रम्टिकार, गंदी निरंकार, पुरि निरंकार सद्गुरु माता सुदिश्यात विंदर हर देव जी महाराज तीज निरंपारिय राज माता गुर्ब जन्यवतार तीज साहसंग जी प्यार सी कहना धैनिंकार जी स्द्दक्ढ्र्ट चाहस हर जी झाल कर 10 म 36 यारव जाजिन अियर एत्रवतों. यसी बाय राज माता सुद्सक्ण खनकार.